दक्षणी एक ट्रेस नताशा इस भारतिये खिलाडी के साथ हुई स्पोट देखें तस्वीरें टीम इंडिया के ओल राउंडर खिलाडी हार्दिक पांडिया भले ही क्रिकेट के मैदान पर रहे या मैदान से बाहर हो सुर्खियों में बने ही रहते हैं अपनी बिन्दाज जीवन शेली के लिए मशूर हार्दिक पांडिया एक बार फिर प्यार की पिच पर बोल्ड हो गए कुछ दिन पहले लंदन से अपने लोवर बैक की सरजरी करवा कर लोटे पांडिया अब डांस रियलेटी शो नजबलियनो की कंटे स्टेंट नताशा स्टेंकोविच की बजह से चर्चा में बने हुए हैं बता दे हाल ही में हार्दिक ने इस शो में सरभियाई मॉडल और अभिनेतरी नताशा स्टेंकोविच के लिए वोट अपील कीती हार्दिक का यह पोस्ट काफी वायल हुआ था हाला की नजबलियनो के विजेता प्रिंस नरुला और योविका चौदरी बने हैं अब हार्दिक और नताशा को बांदरा में एक साथ स्पोर्ट किया गया है दक्षन अफ्रिका के खिलाफ टी डट सीरीज के बाद से हार्दिक पांडिया टीम इंडिया से बाहर हैं गौर तलब है कि हार्दिक पांडिया क्रिकेट के मैदान से दूर चल रहे हैं लेकिन फिर भी सुर्खियों में बने हुए हैं. रिपोर्ट्स की माने तो हार्दिक इन दिनों नताशा स्टेनकोवेच को डेट कर रहे हैं. हार्दिक पांडिया का नाम इससे पहले अभिनेत्री ईशा गुपता, उर्वशी रौतेला और एली अवराम के साथ जुड़ चुका है. हाला कि हार्दिक पांडिया ने अभी तक अपने किसी भी रेलेशनशिप की खबर को अधिकारिक और पर स्विकार नहीं किया है. अब पांडिया का नाम नताशा स्टेनकोवेच के साथ जुड़ रहा है. खबरों के अनुसार हार्दिक के परिवार को इस रिष्टे पर कोई आपती नहीं है और लगता है कि वे हार्दिक पांडिया की पसंद को लेकर खुश है. नताशा और हार्दिक एक दूसरे को लंबे समय से जानते हैं. बादशाह के हिट गीत डीजे वाले बाबू के संगीत वीडियो में दिखाई देने के बाद नताशा की लोकप्रियता बढ़ी है हार्दिक पांडिया जब चोट से उबर रहे थे तब उनके जन्म दिन पर प्रेमी का नताशा ने उन्हे सबसे प्यारा उपहार दिया। हाल ही में हार्दिक और नताशा को मुंबई में बांदरा में डिनर डेट पर स्पोर्ट किया गया है सोशल मीडिया पर हार्दिक और नताशा की इस डिनर डेट की कई तस्वीरें वाय ही हो रही है सर्बिया में जन्मी और पली बढ़ी नताशा ने 3 साल की उम्र में डांस सीखना शुरू किया था 17 साल की उम्र में उन्होंने मौडलन स्कूल अफ बैले में दाखेला लिया 2010 में मिस्पोट्स सर्बिया का खेताब जीतने के बाद अभेने और डांस में करियर बनाने की ठान ली थी खबरों की माने तो हर दिक नताशा स्टेन कोविच को अपने परिवार से भी मिलवा चुके हैं